हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ दाल से बनने वाली रेसिपी, जो कि बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और टेस्टी है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो उसके लिए हमने लिया है एक कटोरी भर के उड़द दाल, इसको आधे घंटे पहले भिंगा दिया था और आधे कटोरी चना दाल लिया था, उसको भी आधे घंटे पहले भिंगा कर रख दिया था। दोनों दालें भींग चुकी हैं, इनका पानी निकाल दिए हैं। अब हमने लिया है एक कुकर कुकर में डालेंगे सबसे पहले उड़द दाल को। तो सारी दाल हमने डाल दिया है। याद रखिएगा दाल को हमेशा धुलकर ही डालिएगा। तो मैंने दाल को धुल रखी है अच्छे से। तो उसके बाद हमने उड़द दाल डाल दिया। उड़द दाल डालने के बाद हम चना दाल को डाल देंगे। जो आधी कटोरी हमने भिगाई थी उसको भी हमने डाल दिया। दोनों दाल कुकर में हमने डाल दिया है। तो अब हम डालेंगे पानी। तो पानी आप थोड़ा मतलब ज़्यादा भी ना डालिएगा और कम भी मत डालिएगा। इस हिसाब से पानी डाल लीजिएगा कि दाल अच्छे से अच्छे से बॉयल हो सके और इसमें थोड़ा सा पानी हमारा बच जाना चाहिए। तो आप लोग देख सकते हो हमने पानी को डाल दिया है। उसके बाद नमक डाल देंगे और नमक स्वाद अनुसार ही डालिएगा। उसके बाद यहाँ पर हम डालेंगे हल्दी। तो आधी चम्मच हमने हल्दी डाल दिया है। हल्दी डालने के बाद हम क्या करेंगे, कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। आप चाहो तो दाल को यहाँ पर मिक्स कर दीजिएगा, पर मिक्स ना भी करेंगे तो कोई ज़रूरत नहीं है, आराम से मिक्स हो जाएगी पकने में। अब हम कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। तो आप लोग देख सकते हो हमने कुकर का ढक्कन बंद कर दिया। अब हम कुकर को गैस पर रख देते हैं और इसमें तीन सीटी आने तक हम बॉयल कर लेंगे। तीन सीटी में दाल हमारी अच्छे से बॉयल हो जाएगी। उसके बाद हमने लिया है कढ़ाई। कढ़ाई में डाले हैं सरसों का तेल। सरसों के तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। उसके बाद हमने डाल दिया आधी चम्मच जीरा और आधी चम्मच इसमें डालेंगे हम हींग। आधे चम्मच से भी कम डाला है। और उसके बाद हम डालेंगे एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप करके डाल दिया है। और उसके बाद अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको दो, एक से दो मिनट तक सौटे करेंगे। एक से दो मिनट सौटे करने के बाद हम इसमें कटी हुई लहसुन डाल देंगे। हम चार से पाँच कली लहसुन को काट लिया था, उसको छील कर उसको भी हमने डाल दिया है। इसको भी एक मिनट तक सौटे करेंगे। उसके बाद हमने दो हरी मिर्च को बारीक चॉप करके डाल दिया है। उसके बाद हमें तीस सेकंड तक हरी मिर्च को इस तरह से पका लेना है। उसके बाद डालेंगे मसाले। तो आधे चम्मच हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया है।
और हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर। तो एक चम्मच भर के हमने धनिया पाउडर डाल दिया है। और दोनों चीज़ों को डालने के बाद मिक्स कर लेंगे और उनको थोड़ा सा हम पका लेंगे। उसके बाद हम डालेंगे इसमें टमाटर। तो हमने एक बड़े साइज़ का टमाटर काट कर डाल दिया है। अगर छोटे छोटे हो तो दो डालिएगा और इनको इस तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम पकाएँगे। तो सारी चीज़ों को मुझे पकाते हुए लगभग दो मिनट हो गए थे। उसके बाद मैंने गरम मसाला डाल दिया है। गरम मसाले के साथ भी हम पका लेते हैं इसको। और अब हम थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। मुझे ऐसा लगा कि थोड़ा सा नमक कम होगा तो मैंने थोड़ा सा नमक इसमें और डाल दिया। अब क्या करते हैं, नमक डालने के बाद हम इसको तीस सेकंड तक पकाए थे। उसके बाद हम दाल जो बॉयल करके रखे थे उसको डाल दिए हैं। तो आप लोग फ्रेंड्स देख सकते हो चने और उड़द की दाल बनकर तैयार है, बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी। तो अभी हमारी इसमें और भी चीज़ें ऐड करना है। तो अब हम यहाँ पर कश्मीर कस्तूरी मेथी हाथों से क्रश करके डाल दिए हैं। और उसके बाद सब दाल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद आप धनिया डाल दीजिएगा और दाल हमारी बनकर तैयार है, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी। तो फ्रेंड्स आप लोग भी ज़रूर बनाए कर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, take care, things.